नमस्कार, भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली विधानसभा का चुनाव फतेह करने के लिए, जीत हासिल करने के लिए कमर कस ली है। एक और वो अपने गठबंधन के सहयोगियों से पूरी बातचीत कर रही है, उनके साथ जो जो उसकी सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है उसको वो अंतिम रूप दे रही है। दूसरी ओर खबर ये आ रही है कि अब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी उसके समर्थन में पूरी दिल्ली के अंदर संघ के कार्यकर्ता उसके समर्थन में सड़कों पर उतरने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि नागरिकता संशोधन कानून के ले, को लेकर दिल्ली के शाहीन बाग में लंबे समय से धरना चल रहा है और पूरे देश भर में कई जगहों पर इस कानून के विरोध में प्रदर्शन हुए हैं, आवाज लोगों ने बुलंद की है। और ऐसी स्थिति में दिल्ली का विधानसभा चुनाव आ गया है, झारखंड का विधानसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी हार चुकी है। तो संघ के अंदर, खबरों के मुताबिक संघ के अंदर चिंताएं जताई गई है कि जो विपक्षी दल हैं, जैसा भारतीय जनता पार्टी लगातार कह रही है कि विपक्षी दल इस कानून के मुद्दे पर लोगों को गुमराह कर रहे हैं, संघ के अंदर चिंता इस बात को लेकर जताई गई है कि जिस तरह का माहौल दिल्ली में कई जगह प्रदर्शन इस कानून के विरोध में हुए, ऐसी स्थिति में कहीं बीजेपी को सियासी नुकसान इसका हो सकता है। ऐसे में रणनीति ये बनाई गई है कि संघ के जो पदाधिकारी हैं, संघ के जो कार्यकर्ता हैं, वो भी मैदान में उतरेंगे और लोगों में राष्ट्रवाद की अलग जगह जगाएंगे और इस कानून के विरोध में बीजेपी के मुताबिक जो गलतफहमियां हैं उनको वो दूर करने की कोशिश करेंगे। इसके लिए आरएसएस ने अपने समन्वयकों को, को तैनात करना शुरू कर दिया है दिल्ली के अंदर। इससे पहले जब दिल्ली में लोकसभा चुनाव हुआ था तब की मैं जरा बात करता हूं, उस दौरान भी आरएसएस के स्वयंसेवकों ने दिल्ली में कई बैठकें की थी और उन बैठकों के बाद भारतीय जनता पार्टी का जो जो चुनाव प्रचार था और जिस तरह उसे वोट मिले और सात की सात सीटें वो बड़े मार्जिन से जीती, तो कहीं ना कहीं असर हुआ था, क्योंकि उस समय भारतीय जनता पार्टी के सामने सारे विपक्षी दलों ने जोर पूरा लगाया हुआ था कि बीजेपी को सत्ता से बाहर किया जाए। लेकिन तब आरएसएस ने भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में प्रचार किया और जीत बीजेपी को दिल्ली के अंदर अच्छी मिली और देश भर में भी मिली। तो बताया जा रहा है कि संघ जो है वो नागरिकता कानून को लेकर जहां जहां बातचीत जो विरोध चल रहा है और जो इसके खिलाफ उसका कहना है कि प्रचार है, उसको लेकर बीजेपी को कोई सियासी नुकसान न हो, इसको इस पर चिंता जताई गई है। अब जो स्वयंसेवक हैं वो दिल्ली में लोगों से लगातार मिल रहे हैं, उन्हें सीएए को लेकर जागरूक कर रहे हैं और जो बीजेपी लगातार कह रही है उसी लाइन को वो भी आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। और राष्ट्रवाद जो है बीजेपी जिस पर जिसे अपना चुनाव का एजेंडा बताती रही है और राष्ट्रवाद पर वो चुनाव लड़ने की बात करती है, उसको आगे बढ़ाने की बात भी संघ के स्वयंसेवक इस दौरान जब वो लोगों से मिलेंगे दिल्ली में जगह-जगह वो करते दिखाई देंगे।
कुछ दिन पहले संघ के पदाधिकारियों के साथ भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं की बैठक हुई है, जिसमें प्रदेश बीजेपी के जो पदाधिकारी हैं वो भी शामिल रहे हैं। तो उसमें जम्मू कश्मीर से चाहे आर्टिकल 370 को हटाने का मुद्दा हो, अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त होने की बात हो और नागरिकता संशोधन कानून को लेकर बात हो, इन मुद्दों को लेकर चर्चा हुई है। क्योंकि संघ की चिंता कहीं ना कहीं यह भी है कि आर्टिकल 370 को लेकर जम्मू कश्मीर से 370 हटाने को लेकर हरियाणा, महाराष्ट्र और झारखंड में जैसा समर्थन उसे मिलना चाहिए था वैसा समर्थन उसे नहीं मिला। इस बात से संघ चिंतित है और भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व की भी कोशिश है कि हार का जो ये सिलसिला है, महाराष्ट्र में सरकार नहीं बन सकी, हरियाणा में मन मुताबिक नतीजे नहीं आए, झारखंड के अंदर सरकार चली गई और ये जो हार का सिलसिला है, जो निराशा का सिलसिला है, इस सिलसिले को तोड़ा जाए और दिल्ली का विधानसभा चुनाव किसी भी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी हारना नहीं चाहती। और इसी के लिए बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, इन दोनों के बीच तालमेल बनाकर चुनाव प्रचार को आगे बढ़ाने की पूरी रणनीति तय कर ली गई है। लोकसभा क्षेत्र से लेकर विधानसभा क्षेत्र तक खंड स्तर तक समन्वयकों को तैनात किया जा रहा है, बूथ स्तर पर फीडबैक लिया जा रहा है और आरएसएस के जितने प्रचारक, पदाधिकारी, कार्यकर्ता हैं उनको भी इस बात का निर्देश दिया गया है कि वो नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जितने तरह का भ्रम बीजेपी और संघ के मुताबिक लोगों में विपक्षी पार्टियों ने फैलाया है, उसको लेकर वो लोगों को जागरूक करें और इसका निश्चित रूप से जो सियासी फायदा होगा वो भारतीय जनता पार्टी को होगा, क्योंकि बीजेपी और संघ की बैठक में चिंता इस बात को लेकर जताई गई है कि आर्टिकल 370 हटाने का चाहे इशू हो और राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त होने का जो इशू हो, उसका फायदा झारखंड के विधानसभा चुनाव में नहीं मिला या महाराष्ट्र और हरियाणा में वैसे मन मुताबिक चुनावी नतीजे नहीं आए जिसकी उम्मीद की जा रही थी, क्योंकि लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड में बड़ी जीत मिली थी। लेकिन छह महीने बाद जब विधानसभा चुनाव के नतीजे आए तो स्थितियां एकदम विपरीत दिखाई दी। इसलिए बीजेपी और संघ दिल्ली के अंदर फतेह हासिल करना चाहते हैं और आने वाले कुछ दिनों में बीजेपी और संघ के पदाधिकारी लगातार लगभग एक ही लाइन पर काम करेंगे और राष्ट्रवाद की का संदेश लोगों के बीच में देते हुए संघ भी भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में दिल्ली में प्रचार करेगा। संघ के स्वयंसेवक लगातार लोगों को जागरूक करने का काम करेंगे और उसका सियासी फायदा जैसा पहले बीजेपी को मिलता आ, आ, मिलता रहा है वैसा इस बार भी मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। कुल मिलाकर भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली को जीतने के लिए अपने सहयोगियों के साथ भी तालमेल और सामंजस्य बैठाना शुरू किया है, उनसे भी पूरी बातचीत सीटों के समझौते को लेकर चल रही है। दूसरी ओर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में दिल्ली में खुलकर सामने आता दिखाई दे रहा है। बीजेपी और संघ के पदाधिकारियों को इसे लेकर कई दौर की बातचीत हो चुकी है। अब देखना यह होगा कि क्या भारतीय जनता पार्टी अरविंद केजरीवाल को दिल्ली की सत्ता से बाहर कर पाती है या नहीं, या जो चुनाव परिणाम है, जो सत्ता का वनवास है बीजेपी का, वो खत्म होता है या नहीं, ये एक देखने वाली बात होगी। दिल्ली की सियासी कवरेज पर दिल्ली के जो विधानसभा चुनाव है उसे लेकर Satya Hindi पर लगातार खबरें और वीडियो, यूट्यूब पर वीडियो आप देख सकते हैं, खबरें पढ़ सकते हैं। जाने से पहले एक अपील आपसे जरूर करना चाहूंगा, Satya Hindi के फेसबुक पेज को लाइक करें, ट्विटर पर हमें फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।